Hey hello everyone, I hope आप सब लोग अच्छे होंगे। तो चलिए आइए आज की वीडियो की शुरुआत करते हैं। गाइस ये देखिए, ये मैंने मिट्टी ले लिया है और मैं इसमें alovera लगाने वाला हूँ, जिसको, जिससे बहुत सारे फ़ायदे होते हैं हेल्थ के लिए। उसको खाया भी जाता है और जिसको मैदे की गर्मी होती है उसके लिए भी खाया जाता है। फेस पे पिंपल्स आते हैं तो उसको भी लगाया जाता है, उसका जेल बनाकर लगाया जाता है। सो देखिए गाइस, तो मैंने ये मट्टी ले लिया है। सो आपको वेल ड्रेन मिट्टी बनाना चाहिए। कभी भी आप मट्टी बनाओगे तो वेल ड्रेन मट्टी बनाइए ताकि उसके वाटर जो है निकलने में आसानी हो। और जब भी आप पॉट लो उसको छेद कीजिए, एक दो तीन जितने हो सके उतने कीजिए। नीचे जो राउंड साइड होता है पॉट का उसमें छेद कीजिए ताकि वो पानी रिलीज़ कर सके, ना कि वो ऑब्जर्व कर ले, पानी रोक ले, वैसा नहीं करना चाहिए हमें। देख सकते हैं आप, मैंने नाइन इंच का पॉट लिया है। तो देखिए गाइस, मेरी सांस फूल रही है तो मैं हलू हलू कर कर बोलूँगा। तो गाइस मैंने तो ये पॉट और मट्टी ले लिया है और मैं इसमें मिलाऊँगा बोन मिल, जो कि काफ़ी सारे फ़ायदे होते हैं अपने प्लांट्स के लिए, प्लांट्स की ग्रोथ के लिए।
देख सकते हैं आप, ये रहा अपना बोन जो बहुत ज़रूरी होता है प्लांट्स के लिए।
बोन मिल बहुत ज़रूरी होता है।
बोन मिल जो पॉट रहता है आपको अच्छी तरह से जाएगा।
जब भी आप प्लांट्स रिपॉट करो, उगाओ, तो जब आपको एक ही काम करना है, आपको जब भी आप रिपॉट कर रहे हो उसकी मट्टी वेल ड्रेन होना चाहिए और उसकी जो मट्टी की थिकनेस होती है, जो आप हाथ में लेकर देख सकते हो, उसकी थिकनेस मट्टी की बहुत अच्छी होना चाहिए, ज़्यादा चिगट होना नहीं चाहिए मट्टी, तो आपका प्लांट्स अच्छे से ग्रो करेगा। और मैंने ये जो फर्टिलाइज़र है, ये एक फर्टिलाइज़र है जो उसको आप डीएपी कहते हैं।
और ये जो ग्रीन फर्टिलाइज़र है, पर मुझे इसका नाम नहीं पता है, बहुत अच्छा है।
डीएपी में और एक दूसरा रहता है ये, तो मैंने वो लिया है फर्टिलाइज़र ये। जब भी तब आपको एक ही काम करना होगा, उसकी मट्टी अच्छी होना चाहिए तो आप प्लांट्स अच्छे से ग्रो हो गया आपके प्लांट्स।
मैंने इसमें दिया है मतलब
अगर आपकी मट्टी सही नहीं होगी तो कभी ग्रो नहीं होगे, वो मर जाएंगे।
और थोड़ा
और फर्स्ट ऑफ ऑल और एक काम जो आप गलती कर बैठते हो, सीधा जब रिपोर्ट करते हो प्लांट को तो क्या करते हो आप, सीधा डायरेक्ट सनलाइट में रख देते हो, तो नहीं रखना चाहिए डायरेक्ट सनलाइट में।
इतना ही डालता है अब इसको मिक्स करेंगे हम।
देखिए मैं मिक्स कर रहा हूँ मट्टी को, देखिए गाइस मैं ये मिक्स कर रहा हूँ, ऐसे मिक्स किया जाता है मट्टी को। जब भी आप मट्टी की तैयार करते हो प्लांट्स के लिए, ऐसे मिक्स किया जाता है मट्टी को। तो गाइस कुछ बातें ऐसी होती है कि काफ़ी सारे जने गलती कर बैठते हैं प्लांट्स लगाने में। बहुत सारे जने प्लांट्स लवर होते हैं, बट वो गलती, कुछ गलतियां कर बैठते हैं जिसके वजह से प्लांट्स नहीं उग पाते हैं।
तो गाइस हमने इसको मिक्स कर दिया है। तो अब जो पॉट है हमारा, हम इसमें तैयार करेंगे, यानी कि मट्टी इसमें डालेंगे हम।
और जो पॉट होता है, देखिए मैंने पॉट लिया है, इसके पीछे दो छेद है, दो छेद क्या है मैंने पॉट के पीछे। अब मैं इसको मट्टी को अंदर डालूंगा।
कभी भी आप मट्टी डालोगे पॉट में तो तब एक काम करना है आपको, पूरा मुंह तक नहीं आना चाहिए, उसको थोड़ी जगह खाली रखना चाहिए ताकि पानी डाल सके आप। आ, वैसा नहीं कि आप बोलेंगे कि मैंने तो पूरा पानी डाल दिया, फुल ओवर वाटरिंग नहीं करने का है। पानी डालते वक्त आप जब भी प्लांट्स को पानी डालोगे ओवर वाटरिंग नहीं करने का है, एक मिनिमम डालोगे। आप एक इंच उंगली डालकर देखोगे मट्टी में तो आपको गीली लगेगी मट्टी, तो नहीं डालने का।
और मैंने मैट भी बिछाया है ताकि टाइल्स हमारे टाइल्स होते हैं फर्श वगैरह वो गंदा ना तो इसका भी ध्यान रखते हुए
अगर सूख जाती है मट्टी, पूरा ड्राई हो जाती है मट्टी, तो तब डालने का आपको पानी। जब ज़रूरत होगी प्लांट्स को पानी तब डालने का, मगर आप ये नहीं कि अभी ज़रूरत नहीं है तो नहीं डालना, वैसा नहीं।
देख सकते हैं।
ज़रूरत होती है प्लांट को पानी की, बट कुछ लोग क्या करते हैं, ओवर वाटरिंग कर देते हैं, जिसकी वजह से आपका प्लांट मर जाता है। तो काफ़ी सारे रीज़न होते हैं। तो आप देखिए आपके प्लांट्स में क्या कमी है, आप क्या करने से आपका प्लांट ग्रोथ करता है। आपको डायरेक्ट सनलाइट के भी रहते हैं प्लांट, सेमी शेड का भी रहता है, जैसा सेकुलेंट्स रहते हैं, सेकुलेंट्स इंडोर आउटडोर दो भी रहता है सेकुलेंट्स में भी। आपको देखिए मैंने इतना यहाँ तक ही डाला है, अभी इसको मैं लेवल कर दूंगा। अभी जब मैं पानी डालूंगा, मैंने हल्की हल्की डाला है अभी मट्टी, तो इसीलिए ऐसा हो रहा है वो। अभी मैं जब इसको पूरा पानी डालूंगा तो वो नीचे चले जाएगी मट्टी, जो नीचे जाएगी। आप जब, जब मट्टी डालोगे तो ज़्यादा मत डालीजिएगा, क्योंकि क्या होता है, आप ज़्यादा डालोगे, वाटरिंग करोगे तो वो एकदम लेक के जैसा बन जाएगा, चिकट चिकट हो जाएगा, तो वैसा नहीं करने का। देखिए मैंने ये मेरा alovera प्लांट है, जो मेरा काफ़ी पुराना प्लांट है, वन ईयर, एक साल पुराना प्लांट है मेरा ये। तो मैंने इसको एक साल पहले एक प्लांट लगाया था, अभी इसके काफ़ी सारे प्लांट है, काफ़ी सारे बेबीज़ है इसके। तो मैं इसको क्या कर रहा हूँ अभी, मैं दूसरों को डोनेट कर रहा हूँ। मैं किसी को भी ऐसे ही डोनेट नहीं करता प्लांट्स। जो प्लांट्स लवर होता है, जिस जो केयर करता है प्लांट की, उसी को डोनेट करता हूँ मैं। हर जने को डोनेट नहीं करता मैं प्लांट्स, ताकि मुझे डर रहता है कि वो प्लांट की केयर सही कर पाएगा या नहीं कर पाएगा, वो डर रहता है मुझे, और कुछ नहीं। सो आपको क्या करना चाहिए, अच्छे से केयर करना चाहिए। तो अब हम इसे निकालते हैं। देखिएगा ये alovera को देख सकते हैं आप, देखिएगा इस पूरा बंचेस के साथ कितना है, बहुत सारे बेबीज़ भी है इसके साथ। देखिए बहुत सारे हैं प्लांट्स इसमें alovera के बेबीज़, देखिए कितने बेबीज़ है इसमें, देखिए गाइस।
ऐसे ही बेस्ट इंफॉर्मेशन के लिए हमें फॉलो कीजिए, हमें सब्सक्राइब कीजिए। देखिए ये मैंने जो निकाला है, हार्वेस्ट किया है alovera के बेबीज़, अब मैं जिसको रिपोर्ट करने जा रहा हूँ। देखिए गाइस, सो ये alovera के बेबीज़ है। आपको मैं शॉर्ट वीडियो में भी बताऊंगा, शॉर्ट वीडियो भी डालूंगा इसकी मैं। जो मैंने हैंडमेड पॉट्स बनाए हैं उसमें भी मैंने लगाए हैं alovera, तो उसकी भी वीडियो बनाऊंगा मैं, वीडियो बनाकर डालूंगा, मैं आपको बताऊंगा उसमें भी कैसे हैं। देख सकते हैं आप गाइस। सो देखिए गाइस, हमने ये alovera हार्वेस्ट किया है। अभी इसको लगाने की बारी है, कैसा लगाना है वो भी देख लीजिएगा। और मैं इसकी वीडियो जल्द से जल्द अपलोड करने की शॉर्ट वीडियो में बहुत से जल्द से जल्द कोशिश करूँगा, मैं बहुत कोशिश करूँगा। जो मैंने पॉट्स में, हैंडमेड पॉट्स में जो बनाकर लगाए हैं वो भी बताऊंगा मैं आपको कैसा लगाया है मैंने इसमें। शॉर्ट वीडियो के ज़रिए से, शॉर्ट वीडियो के माध्यम से आपको गाइड करूंगा मैं। देखिए मैंने लगा रहा है इसमें alovera, देख सकते हैं गाइस। देखिए मैंने लगाना शुरू कर दिया है ये alovera. देखिए गाइस कैसा लगाना है आपको पूरी इन्फॉर्मेशन। देखिए गाइस नज़दीक से देख लीजिए आप कैसा लगाया है मैंने। देखिए ये भी alovera है मेरा और ये भी देख लीजिए। और जब भी आप रिपोर्ट करते हो गाइस प्लांट्स तो ओवर वाटरिंग कीजिएगा उसे, मिट्टी सूखी नहीं रहना चाहिए। जब रिपोर्ट करोगे तब देना है पानी, ओवर वाटरिंग। जब आप दोगे three to four days gap देना है उसे, थ्री टू फोर डेज के बाद दीजिएगा पानी आप उसे। तब जब मिट्टी सूख जाएगी तब देना है आपको पानी। Three to four days check करना है मिट्टी में वन इंच डालकर तब देना है आपको पानी। तो गाइस मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Love you all, take care, bye bye.